हेलो बंधुओं, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने प्यारे से परिवार PARMAR DEFENCE में। मैं पुष्पेंद्र आप सभी का हार्टली वेलकम करता हूं। और आज हम जो सेशन करने वाले हैं, यहाँ से आपके एग्जाम में डायरेक्ट 4 से 5 क्वेश्चन ग्रामर के एज इट इज मिलने वाले हैं। तो ये सेशन जो है बहुत ही बेहतरीन होने वाला है, शुरू से लेकर के आखिरी तक आप इसको स्किप मत करिएगा। दूसरी चीज़ कि ये जो क्वेश्चंस मैंने यहाँ पर कंपाइल किए हैं, इनके बगैर आप एग्जाम में नहीं बैठ सकते, वरना बहुत रिग्रेट करेंगे आप बाद में, क्योंकि उस तरीके क्वेश्चन है कि कोई भी एग्जामिनर, हर एक एग्जामिनर के बहुत फेवरेट क्वेश्चन है। आइए फिर स्टार्ट करते हैं, वन बाय वन बढ़ते हैं हम लोग सेशन की तरफ। सेशन कैसा लगा बाद में फीडबैक जरूर बताइएगा। यहाँ पर प्रपोजिशन, आर्टिकल, बाकी सभी टॉपिक्स को कवर करते हुए ये ग्रामर का कंप्लीट वीडियो आपके लिए बहुत ही शिद्दत से बनाया जा रहा है। आइए स्टार्ट करते हैं। और इसमें कुछ नहीं करना है आपको, जैसे जैसे बातें मैं बताता जा रहा हूँ एज इट इज़ याद करके सीधे एग्जाम हॉल में बैठ जाना, कोई कोई प्रॉब्लम नहीं आने वाली। आइए, तो पहला वाला जो स्टेटमेंट लिखा है ध्यान से पढ़िएगा और आंसर करिएगा। क्या कह रहा है, he acted, he acted according, according के साथ आप सीधा सीधा याद कर लो कि अकॉर्डिंग के साथ हम सही प्रपोजिशन कौन सा लगाते हैं, टू लगाते हैं। अकॉर्डिंग के साथ सही प्रपोजिशन टू। आप सीधे सीधे पेन डाउन करते जाना, इन पॉइंट्स को नोट कर लेना और इनको सही तरीके से 2-3 बार रिवाइज कर लेना, आपको क्लियर हो जाएंगे सारे पॉइंट। तो यहाँ पर जो सही आंसर हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, he acted according to my instructions. According to का मतलब होता है के अनुसार। I insisted having my say, ये भी क्वेश्चन जो है बार बार पूछा जाता है। और इंसिस्टेड के साथ प्रपोजिशन, दो वर्ड बता रहा हूँ, दोनों को नोट कर लेना और याद कर लेना। इंसिस्ट के साथ लगता है बंधु ऑन और परसिस्ट के साथ लगता है इन, बस एज इट इज याद कर लो। इंसिस्ट ऑन करने का मतलब होता है आग्रह करना, इंसिस्ट ऑन करने का मतलब आग्रह करना, परसिस्ट इन का मतलब होता है जारी रखना। तो दोनों के दोनों पॉइंट आपको यहाँ से क्लियर कर लेने हैं। आई इंसिस्टेड, यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका on. I insisted on having my say, ठीक है। दो वर्ड फिर से ध्यान रखिएगा, कौन सा, एक इंसिस्टेड, दूसरा परसिस्ट। इंसिस्ट के साथ ऑन, परसिस्ट के साथ इन, दोनों इस वजह से बताया ताकि आप डिफरेंस कर पाए दोनों में। अगले में आते हैं, कह रहा है ही इज एडिक्टेड। एडिक्टेड के साथ ध्यान देना, यहाँ दो वर्ड बता रहा हूँ मैं आपको। एक वर्ड है आपका एडिक्टेड, एडिक्टेड एक वर्ड है, एडिक्टेड के साथ क्या लगाते हो, टू लगाते हो। उसी तरीके से एक वर्ड अकस्टम्ड आता है, अकस्टम्ड के साथ क्या लगाते हो बंधु, टू लगाते हो। तो एडिक्टेड और अकस्टम्ड दो वर्ड याद कर लीजिएगा, इनके साथ हम क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं। दोनों का मतलब आदी होना या लती होना, किसी चीज़ के लिए हैबिचुअल होना, ये इसका मीनिंग होता है। तो यहाँ पर सही आंसर आ जाएगा हैबिचुअल टू। बिल्कुल टू द पॉइंट आपको एज इट इज इनको याद करके चले जाना है। एडिक्टेड के साथ टू, अकस्टम्ड के साथ टू, दोनों का मतलब हैबिचुअल होना। और ठीक है, आइए नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। My friend disagreed him on his on this point.
यहाँ पर एक पॉइंट आपको मैं बता रहा हूँ, उसको ध्यान देना। एग्री वाला ये हर एक एग्जामिनर का बड़ा फेवरेट होता है, चाहे एग्री दिया हो चाहे आपका डिसएग्री दिया हो। एग्री या डिसएग्री, सॉरी स्पेलिंग गलत है, यहाँ पर फिर से लिख दे रहा हूँ, एग्री या डिसएग्री दोनों के साथ आप क्या करते हो, विथ लगाते हो बंधु और टू लगाते हो, विथ लगाते हो और टू लगाते हो। विथ लगाते हो समबडी के लिए, एस बी मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ, तो एस बी का मतलब समबडी होता है और एस टी एच का मतलब समथिंग होता है। तो किसी व्यक्ति से सहमत असहमत है तो विथ लगाइएगा, व्यक्ति की किसी बात से सहमत असहमत है तो फिर टू लगाइएगा। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, माय फ्रेंड डिसएग्रीड, डिसएग्रीड के साथ आप क्या यूज करोगे, यहाँ पर कह रहा है हिम कोई पर्सन है इसलिए सही आंसर हो जाएगा विथ। तो अगर एग्री के बाद पर्सन दिखाई दे जाए तो विथ लगा देना, पर्सन के अलावा जो भी दिखाई दे जाए आप क्या लगा देंगे, टू। क्लियर है। तो एग्री के साथ दो, विथ और टू याद रखिएगा। ही डील्स, ये बहुत प्यारा इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो अक्सर एग्जामिनर पूछता है, कौन सा डील। डील के साथ दो प्रपोजिशन लगते हैं, एक लगता है डील इन, एक लगता है डील विथ। डील इन का मतलब होता है किसी व्यक्ति, किसी चीज़ का व्यापार करना। तो यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर कोई थिंग दे देगा, ये बात ध्यान देना, इसका मतलब होता है व्यापार करना। डील विथ होगा समबडी, समबडी। तो बस इतना ध्यान देना कि डील के बाद में क्या दिख रहा है। अगर समबडी दिखाई दे, व्यक्ति का नेम दिखाई दे तो किसके साथ चले जाना, विथ वाले के साथ। अगर थिंग दिखाई दे तो किसके साथ चले जाना, इन। तो आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। तो यहाँ पर कह रहा है ही डील्स द कस्टमर्स, कस्टमर्स मतलब पर्सन हो गया, पर्सन हो गया तो यहाँ पर क्या यूज करोगे, विथ। यहाँ पर करेक्ट आंसर आपका विथ हो जाएगा। तो डील के साथ अगर व्यक्ति दिया है तो विथ, और थिंग दी है तो फिर आप इनके साथ जाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट वाले पे आ जाइए। आई कंग्रेचुलेटेड, ये ऐसे फिक्स्ड प्रपोजिशन है जो पूछता ही है एग्जामिनर, ये बात कर लीजिए, इनको गार्ड बांध लीजिए, ये समझ लीजिए, इस तरीके के वर्ड हैं। आई कंग्रेचुलेट, कंग्रेचुलेट दो वर्ड फिर बता रहा हूँ मैं आपको, ये कंग्रेचुलेट कहीं दिखाई दे जाए तो आप क्या लगा दीजिए, ऑन, कंग्रेचुलेट ऑन, बधाई देना, इसका मतलब होता है बधाई देना। तो कह रहा है I congratulated him on his success, मैंने उसकी सफलता पर उसे क्या किया, बधाई दी, मैंने उसको उसकी सफलता पर क्या की, बधाई दी। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, ऑन। तो कंग्रेचुलेट के साथ क्या लगाते हो, ऑन। और एक वर्ड और ध्यान रखना, एक है कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट करना मतलब किसी को बधाई देना, दोनों के साथ ऑन। तो कंग्रेचुलेट और कॉम्प्लीमेंट दोनों वर्ड पेन डाउन कर लेना, दोनों का मतलब सेम होता है, दोनों के साथ प्रपोजिशन सेम होता है। ऐसा अक्सर आप देखेंगे कि जिनका मीनिंग सेम है उनके साथ सेम प्रपोजिशन आता है। अगले वाले पे आते हैं, कह रहा है वी आर अकाउंटेबल। देखो अकाउंटेबल वाला भी ध्यान से सुन लीजिएगा, अकाउंटेबल और रिस्पॉन्सिबल दोनों सेम होते हैं, पहले तो ये क्लियर कर लीजिए। रिस्पॉन्सिबल मतलब होता है उत्तरदायी होना, जिम्मेदार होना किसी चीज़ के लिए। इसके साथ क्या लगाते हो, टू लगाते हो और फॉर लगाते हो। टू लगाते हो समबडी के लिए, एस बी मतलब समबडी, जहाँ जहाँ एस बी लिखूँ कंफ्यूज मत होना, समबडी, और एस टी एच मतलब समथिंग होता है। आप किसी के प्रति रिस्पॉन्सिबल हैं टू लगाएंगे, और किसी चीज़ के प्रति रिस्पॉन्सिबल हैं फॉर लगाएंगे बंधु। तो यहाँ पर क्या कह रहा है, जो मीनिंग इसका होता है रिस्पॉन्सिबल का, वही मीनिंग किसका होता है, अकाउंटेबल का होता है। इन दोनों के साथ हम क्या लगाते हैं, टू लगाते हैं, फॉर लगाते हैं। यहाँ पर गॉड लिख रहा है, गॉड लिख रहा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, we are accountable to God, we are accountable to God. ये ऐसे हैं जो फ्रिक्वेंटली बार बार पूछे जाते हैं। अगला, ही इज कैपेबल, देखो कैपेबल के साथ सीधे याद रखो कैपेबल ऑफ, कैपेबल के साथ सही जो प्रपोजिशन लगता है वो क्या लगता है, ऑफ लगता है, कैपेबल ऑफ डूइंग, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा कैपेबल ऑफ। ठीक है, होपफुली समझ में आ जाएगा। अगले वाले पे आते हैं, कह रहा है शाहजहां वॉज फॉन्ड, फॉन्ड के साथ फॉन्ड का मतलब होता है शौकीन होना, फॉन्ड का मतलब क्या होता है बंधु, शौकीन होना, इसके साथ प्रपोजिशन लग जाता है ऑफ, तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा फॉन्ड ऑफ। फॉन्ड के साथ सीधा सीधा याद रखना कि फॉन्ड के साथ प्रपोजिशन ऑफ लगाते हैं, फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है शौकीन होना, फॉन्ड ऑफ का मतलब होता है शौकीन होना। ठीक है, याद रहेगा, सीधा सीधा पॉइंट है। आइए अगले, इसके साथ दो तीन चार वर्ड बताता हूँ, इन चारों तीनों चारों वर्ड को बिल्कुल रट्टा मार लेना कायदे से, चूंकि ये फिक्स है बिल्कुल, इनके साथ यही लगता है। जैसे एक है आपका word depend, D E P E N D, depend. एक वर्ड है आपका रिलाई, आर ई एल वाई। एक वर्ड है आपका कौन सा, बैंक, एक वर्ड है आपका बैंक। इन तीनों के साथ हम क्या करते हैं, ऑन या अपॉन लगाते हैं। तीनों का मतलब होता है निर्भर होना। कौन कौन से वर्ड है, फिर से रिपीट कर रहा हूँ, डिपेंड है, रिलाई है, बैंक है, तीनों का मतलब होता है निर्भर होना किसी चीज़ किसी पर। तो इसका मतलब सही आंसर आ जाएगा यहाँ पर क्या, on. We should rely on our own efforts, हमें, हमें अपने एफर्ट्स के ऊपर निर्भर रहना चाहिए, जो भी हम मेहनत कर रहे हैं उस पर हमें रिलाई करना चाहिए, भरोसा करना चाहिए, ये कहना चाह रहा है। आइए नेक्स्ट में चलते हैं। कह रहा है man is entirely different, different के साथ क्या लगाते हो, डिफरेंट के साथ लगाते हो फ्रॉम। डिफरेंट के साथ सही प्रपोजिशन क्या आ जाता है, डिफरेंट के साथ फ्रॉम, बिल्कुल फिक्स्ड है कि डिफरेंट के साथ क्या होता है, फ्रॉम। डिफरेंट के साथ हम फ्रॉम का यूज करते हैं। कह रहा है man is entirely different other animals, जो आदमी है वो बाकी सभी एनिमल से बिल्कुल डिफरेंट है, यहाँ सही आंसर हो जाएगा फ्रॉम। नेक्स्ट चलते हैं आगे। कह रहा है ही इज लैकिंग। देखो अब यहाँ पर एक छोटा सा पॉइंट बताता हूँ मैं आपको कि लैक के साथ ऑफ लगता है, लैक के साथ ऑफ लगता है, लैकिंग के साथ इन लगता है, बस इतना याद रखना कि लैक के साथ ऑफ, लैकिंग के साथ इन, वांट के साथ ऑफ, वांटिंग के साथ इन। नोट करना चाहो वो भी नोट कर लो, नहीं नोट करना है तो बस इतना कर लो। He is lacking in common sense, उसमें कॉमन सेंस की कमी है, सही आंसर हो जाएगा इन। तो ये बात ध्यान रखिएगा, लैकिंग के साथ सही प्रपोजिशन आपका इन यूज करते हैं। आइए आगे। कह रहा है ही रोज इक्वल, इक्वल के साथ सीधा सीधा याद रखो, इक्वल मतलब होता है बराबर। वैसे भी आप अमूमन पढ़ते हो, इसको तो बताने की भी जरूरत नहीं है कि इक्वल के साथ क्या लगाते हो, टू लगाते हो। इक्वल टू मतलब होता है बराबर होना। आगे चलते हैं नेक्स्ट, इसके बाद आता है ट्रांसलेट दिस पैसेज। अब आपको ऑप्शन नहीं मिलेंगे, डायरेक्ट मिलेगा। तो ट्रांसलेट के साथ क्या लगाते हो, इनटू लगाते हो। ये भी कई बार पूछा गया क्वेश्चन है। ट्रांसलेट के साथ क्या लगाते हो, into, translate into, translate into. Deal वाला फिर से क्वेश्चन आया, देखिए अब इस बार डील के साथ क्या लिख रहा है, कह रहा है publication of books, he his father deals, उसके पिताजी डील करते हैं किसमें, पब्लिकेशन ऑफ बुक्स।
बुक्स के पब्लिकेशन में डील करते हैं। अब ये बडी तो नहीं है, पर्सन तो नहीं है, आपने ये पढ़ा था डील के साथ इन लगता है, डील के साथ विथ लगता है। डील विथ का मतलब क्या होता है, समबडी, है ना, और डील इन का मतलब क्या होता है, समथिंग। तो यहाँ पर पब्लिकेशन ऑफ बुक्स लिखा है, इसका मतलब ये समथिंग है, समथिंग है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, इन आ जाएगा। जैसे पिछले वाले कस्टमर्स लिख रहा था इसलिए विथ लगाया था, होपफुली याद होगा। आइए अगले वाले पे, नॉक के साथ एट का यूज करते हैं, ये बिल्कुल सीधा सीधा है, आपको कुछ नहीं करना है। नॉक के साथ एट याद कर लेना है कि नॉक के साथ सही प्रपोजिशन क्या लगाते हैं, एट लगाते हैं। नॉक एट, नॉक एट का मतलब होता है दस्तक देना, नॉक एट का मतलब होता है दस्तक देना। नेक्स्ट आगे चलता है, I differ you on this point. Differ, differ, differ के साथ आप क्या यूज करते हो, डिफर के साथ एक फ्रॉम लगता है, डिफर के साथ विथ लगता है। डिफर फ्रॉम का मतलब डिफरेंट होता है, डिफर विथ का मतलब डिसएग्री होता है। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा डिफर विथ। डिफर के साथ दो दो प्रपोजिशन लगाते हो, बस इतनी बात ध्यान रखना। डिफर विथ आता है और डिफर फ्रॉम आता है, डिफर विथ डिफर फ्रॉम, है ना, तो ये बात ध्यान रखिएगा। आगे चलता है नेक्स्ट, कह रहा है he poured the milk the jug. उसने क्या किया, इसने क्या किया, जग में uh, जो मिल्क था उसको क्या कर दिया, डाल दिया। इनटू, इनटू जब भी मोशन के साथ कोई चीज़ होगी वहाँ पर इनटू आएगा। जैसे देखो कोई कैट है, कोई कैट है वो यहाँ पर वेल में कूद गई, तो the cat jumped into the well, the cat jumped into the well. जब भी आउटसाइड से इनसाइड हो जाए कोई चीज़, ये आउट है यहाँ पर इनसाइड हो गई है ना, बाहर से अंदर की ओर हो जाए और मोशन आ जाए, वहाँ पर हम क्या लगाते हैं, इनटू लगाते हैं। जैसे कहा जाए the cat jumped, the cat jumped into the well, the cat jumped into the well, बिल्ली जो है वो कुएं में कूद गई। तो इसका करेक्ट आंसर होगा the cat jumped into the well. आइए आगे चलते हैं, कह रहा the milk is in the jug, ये जो मिल्क है वो किस में है, जग में है। ये बिल्कुल बेसिक प्रपोजिशन है। कोई चीज़ अगर इस तरीके से है और इसके अंदर कहीं भी है, कुछ भी है, तो फिर प्रपोजिशन क्या लगाओगे, इन। तो ये कोई मान लिया जग है, जग में क्या है, ये आपका मिल्क है, तो क्या लिखोगे, इन लिखोगे, इन। तो इनका मतलब सिंपल से ये फिगर ध्यान देना, ऐसे और ऐसे, तो इसके लिए क्या लगा दोगे, इन। आइए अगले वाले में चलते हैं। नेक्स्ट कह रहा है he jump the river, he jump the river. अब यहाँ पर मोशन आ गया तो यहाँ पर क्या लगाओगे, into, he jumped into the river. आइए आगे, आगे चलते हैं। Smoking and drinking are injurious all health. अब एक बात समझना, देखो ये जो इंजूरियस है ना, इंजूरियस है, देखो दो तीन वर्ड बताता हूँ, सेम टाइप के वर्ड है, सेम प्रपोजिशन है, आपको इधर उधर भटकना ही नहीं है, सीधा सीधा याद कर सकते हो। क्या कि अगर कहीं पर हार्मफुल मिल जाए, क्या मिल जाए, हार्मफुल मिल जाए, कहीं पर डेट्रीमेंटल मिल जाए, डेट्रीमेंटल का मतलब भी क्या होता है, हानिकारक होता है, हार्मफुल है, डेट्रीमेंटल है, इंजूरियस है। जैसे एक वर्ड ये आता है इंजूरियस, इंजूरियस का मतलब हानिकारक होता है, ठीक है। और एक वर्ड आता है पर्निशियस, पर्निशियस का मतलब ये क्या होता है, हानिकारक होता है। और इन सभी के साथ प्रपोजिशन कौन सा लगाता है, टू लगाते हैं, बस इतना याद रखना। कौन कौन से वर्ड है फिर से रिपीट कर देता हूँ, हार्मफुल है, डेट्रीमेंटल है, इंजूरियस है और पर्निशियस है। इन सभी के साथ प्रपोजिशन कौन सा लगाते हैं, टू लगाते हैं। तो यहाँ पर आ जाएगा to health. Smoking and drinking are injurious to health. तो जो स्मोकिंग और क्या है, ड्रिंकिंग दोनों के दोनों इंजूरियस है, हानिकारक है किसके लिए, हेल्थ के लिए। आइए अगले वाले पे चलते हैं। ही हैज़ डिस्पोज, डिस्पोज का मतलब होता है बेच देना या आ, किसी चीज़ को ठिकाने लगा देना, डिस्पोज्ड ऑफ, ठीक है। वेस्ट गुड, तो यहाँ पर सीधा सीधा याद रखो डिस्पोज के साथ सही प्रपोजिशन कौन सा लगाते हैं, ऑफ लगाते हैं। आप इन सब चीज़ों को बैठ करके फिल्टर करोगे, मैं आपको ऑलरेडी फिल्टर्ड करके दे रहा हूँ, इसलिए आपको ज़्यादा एफर्ट्स नहीं लगाने पड़ेंगे। तो सीधे सीधे बस नोट करते जाइए और याद करते जाइए। डिस्पोज के साथ प्रपोजिशन किसका यूज करोगे, ऑफ का यूज करोगे, है ना। दो से तीन बार भी रिवाइज कर लोगे, वीडियो को कंसंट्रेट होकर के देख लोगे तो भी आपका काम बन जाने वाला है। आइए आगे चलते हैं। कह रहा है he entered a new a new agreement. अब मैं आपको सीधा सीधा पॉइंट बताता हूँ। इंटर के साथ अगर रूम दिया है, ऑफिस दिया है, रूम दिया है, ऑफिस दिया है, है ना, रूम दिया है, ऑफिस दिया है, तो इस केस में हम इसके साथ इनटू का यूज नहीं करते हैं। ये बात ध्यान देना है, इस केस में हम इसके साथ इनटू का यूज नहीं करते, यहाँ इनटू गलत है। लेकिन इंटर के साथ अगर एग्रीमेंट दिया है, एग्रीमेंट दिया है तो फिर क्या यूज करेंगे, इंटर के साथ इनटू का यूज करेंगे, इंटर के साथ इनटू का यूज करेंगे। तो सीधा सीधा याद रखना, इंटर इनटू मतलब होता है किसी भी स्थान में प्रवेश करना, वो गलत है, वहाँ पर इंटर के साथ इनटू नहीं लगाओगे, लेकिन इंटर के साथ इनटू लगाओगे अगर आगे एग्रीमेंट दे रहा है, ठीक है। तो बस इतना याद रखना। आगे चलते हैं। कह रहा है he is eager, he is eager making a name for himself, he is eager to, है ना, वो उत्सुक है क्या करने के लिए, अपना फेम बनाने के लिए, अपना यश बनाने के लिए, ईगर के साथ टू। अगला है एक्विटेड। देखो एक दो, एक दो तीन वर्ड, दो तीन पॉइंट मैं बताता हूँ। एक्विट मतलब होता है छोड़ देना, बरी कर देना, है ना, ये एक्विट होता है। जैसे एक आता है एब्जॉल्व, एब्जॉल्व मुक्त कर देना, है ना, इनका मतलब होता है छोड़ देना। इसी तरीके से अगर देखोगे तो गिल्टी, गिल्टी मतलब होता है दोषी ठहराना। आपने कहा क्या, कन्विक्टेड, कन्विक्टेड मतलब होता है दोषी ठहराना, कन्विक्टेड। चार्ज, चार्ज मतलब होता है दोषी ठहराना, है ना। तो इनके साथ हम क्या करते हैं, जो व्यक्ति दोषी है, दोषी नहीं है, दोष मुक्त है, इनके साथ ऑफ, ऑफ सीधा सीधा कुछ नहीं करना, इधर उधर का कुछ नहीं सुनना, सीधे याद रखना है कि जो वर्ड जिनका मतलब दोषी होना, दोषी ना होना है, उनके साथ प्रपोजिशन ऑफ लगाते हैं। कौन सा प्रपोजिशन लगाते हैं, ऑफ। तो यहाँ पर आ जाएगा he was acquitted of murder, उसको मर्डर से बरी कर दिया गया, मर्डर का केस जो उस पर लगा था उससे बरी कर दिया गया। क्या याद रहेगा बंधु, बिल्कुल सिंपल सा है। तो ऐसे वर्ड जिनका मतलब दोष लगाना, मतलब किसी को दोषी ठहराना या ना ठहराना, उसको दोष मुक्त कर देना, इनके साथ प्रपोजिशन ऑफ का यूज करते हैं। सीधा सीधा पॉइंट है, याद रहेगा। आइए आगे चलते हैं। डिफिशियंट, देखिए कमी का सेंस कहीं पर भी देगा वहां पर हम क्या लगाते हैं, इन लगाते हैं। He is deficient in the art of singing, उसके अंदर जो आर्ट ऑफ सिंगिंग है उसकी कमी है। जैसे अभी मैंने आपको बताया था लैकिंग, लैकिंग के साथ क्या लगाओगे, इन, लैकिंग के साथ क्या लगाओगे, इन। डिफिशियंट, डिफिशियंट का मतलब क्या होता है, कमी, इनके साथ भी क्या लगाओगे, इन। तो ये ध्यान देना, वांटिंग, वांटिंग के साथ इन। अब सीधे सीधे पॉइंट है, इनमें ज़्यादा इधर उधर भटकना नहीं है, सीधे सीधे पॉइंट बता रहा हूँ आपको। आगे चलते हैं, नेक्स्ट कह रहा है he is good a nothing fellow. अब देखो गुड, गुड के साथ क्या लगाते हो, गुड या बैड के साथ, गुड या बैड के साथ, ये सीधा सीधा याद कर लो, इसमें बहुत क्वेश्चन बनते हैं और बहुत गलतियां होती हैं। गुड या बैड के साथ एट का यूज करते हैं, गुड या बैड के साथ एट का यूज करते हैं, ये बात ध्यान देना। वीक दे दे, वीक दे दे तो वीक के साथ इन लगा देना, वीक के साथ क्या लगा देना, इन। एक्सपर्ट दे दे, एक्सपर्ट के साथ क्या लगा देना, इन। तो ये सीधा सीधा पॉइंट है, गुड या बैड के साथ एट, वीक के साथ इन, एक्सपर्ट के साथ इन। तो ये क्या कह रहे हैं, ही इज गुड, गुड और यहाँ पर क्या आ जाएगा, at nothing fellow, at nothing fellow. Hopefully clear है। आइए आगे चलते हैं। ही हैज बीन इल, ये तो हमने ऑलरेडी पिछले वाले सेशन में ऑलरेडी कर रखा था, तो ये बात क्लियर है आपको कि फॉर आ जाएगा पिछले वाले पे। यहाँ पर क्या है, he has been ill from Monday, है ना, फ्रॉम मंडे लिख लो, ऑन मंडे लिख लो, तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा फ्रॉम मंडे या सिंस मंडे। सिंस मंडे ज़्यादा अच्छा है, सिंस यूज कर लो यहाँ पर, since Monday point of time में डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। आइए बात करते हैं do not से, do not stare. देखो जहाँ पर, जहाँ पर घूरने की बात है, देखने की बात है, मजाक उड़ाने की बात है, वहाँ पर एट लगाते हैं। कौन कौन से वर्ड देखो मेरे साथ करना। लॉफ है, लॉफ मतलब मजाक उड़ाना, स्टेयर घूरना होता है, स्टेयर घूरना होता है, स्माइल आता है, स्माइल है ना, और या फिर आप कह सकते हो मॉक करना, मॉक करने का मतलब अब, आ, किसी का मजाक उड़ाना, स्कॉफ करना, किसी का मजाक उड़ाना, इनके साथ हम क्या करते हैं, एट का यूज करते हैं। इन सभी का मतलब होता है किसी का मजाक उड़ाना, इन सभी वर्ड्स का मीनिंग होता है किसी का मजाक उड़ाना। तो सीधे सीधे क्या याद करोगे, do not stare at girls, do not stare at girls, जो लड़कियां उनको मत घूरो, ये कहना चाह रहा है। आगे चलते हैं, कह रहा है क्लाइंब, क्लाइंब के साथ अप और डाउन लगाते हैं, सीधा सीधा याद कर लो कि क्लाइंब के साथ क्या लगाते हैं, क्लाइंब के साथ अप लगाते हैं और क्लाइंब के साथ डाउन लगाते हैं। तो he climbed up the tree, he climb down the tree, ऊपर चढ़ने के लिए अप, नीचे उतरने के लिए डाउन, ठीक है। नेक्स्ट अगला है हिज वाइफ डाइड। डाइड वाला बड़ा इंपॉर्टेंट है, मैं आपको पूरी बात समझा देता हूँ फटाफट, बस एक मिनट लगेगा और आप डाइट से बिल्कुल छुटकारा पा जाएंगे। देखो डाइट के साथ क्या यूज करते हो, पहले तो ये समझो कि जो वर्ड है डाइट, इसके साथ कौन कौन से प्रपोजिशन लगाते हैं। डाइट के साथ बंधु एक लगता है ऑफ, जब बीमारी दी गई हो, जब कोई डिजीज़ दी गई हो, जब कोई क्या दी गई हो, डिजीज, बीमारी दी गई हो। जब डाइट के साथ कोई रीजन बताए, रीजन बताए तो फ्रॉम लगा दो। रीजन किस कारण से डेथ हो गई, किसी की भूख की वजह से डेथ हो गई, किसी की प्यास की वजह से डेथ हो गई, किसी की ओवर थिंकिंग की वजह से डेथ हो गई, है ना, तो यहाँ पर फ्रॉम आ जाएगा। Died in accident, died in accident, किसी एक्सीडेंट में मर जाना। अगर डाइट के बाद एक्सीडेंट दिया गया तो डायरेक्ट इन लगा दो, कुछ सोचना ही नहीं है, है ना। और डाइट के साथ हम क्या लगाते हैं, फॉर, किसी के लिए मर जाना, जैसे कोई सोल्जर जो है वो अपने देश के लिए मर गया, कोई नायक जो है वो अपनी नायिका के लिए मर गया, तो सीधा सीधा क्या करोगे, डाइट के साथ फॉर कंट्री या पर्सन, है ना। तो ये चार चीज़ें आपको याद रखनी है डाइट के साथ। His wife died, hunger, hunger से मर गई, इसका मतलब क्या लगाओगे, फ्रॉम।
फ्रॉम, रीजन जब भी बताओगे तो फ्रॉम आ जाएगा। डिजीज, जैसे कहा जाए उसकी मृत्यु कॉलरा से हो गई तो he died of cholera, he died of cholera, है ना। तो इस तरीके से उसकी डेंगू से मृत्यु हो गई, इसका मतलब ही डाइड ऑफ डेंगू, है ना। इस तरीके से करोगे। आइए चलते हैं नेक्स्ट अगले वाले पे आते हैं। Head master gave, gave, gave और गिव अवे। देखो एक ये फ्रेजल वर्ब बनती है गिव अवे। गिव अवे करने का मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूट करना। ये याद रखिएगा एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है डिस्ट्रीब्यूट करना, डिस्ट्रीब्यूट करना। तो जो हेड मास्टर है उसने क्या किया, प्राइज को डिस्ट्रीब्यूट किया, प्राइज को क्या किया, डिस्ट्रीब्यूट किया। तो हेड मास्टर ने प्राइज को डिस्ट्रीब्यूट किया, सीधा सीधा याद रखिएगा। आइए आगे चलते हैं। She comes, comes of a noble family, वो एक अच्छे घर से बिलोंग करती है। ये भी कई बार क्वेश्चन आया। कम्स ऑफ का मतलब बिलोंग करना होता है, कम्स ऑफ करने का मतलब बिलोंग करना। अगला सीनियर, जूनियर, पीरर, ये बहुत क्वेश्चन बनता है, ये एडजेक्टिव का क्वेश्चन है एक्चुअल में देखा जाए तो। सीनियर है, जूनियर है, पीरर है, ऐसे एडजेक्टिव जिनके लास्ट में आई आर लगा होता है उनके साथ टू लगाते हैं। याद कर लो, रट्टा मान लो। एक और बता दे रहा हूँ आपको, प्रीफर या प्रीफरेबल, प्रीफर या प्रीफरेबल दिखाई दे जाए तो भी आप क्या लगा दोगे, टू लगा दोगे। तो ये दो चीज़ें याद रखो जिनके साथ टू लगाते हो। एक ऐसे एडजेक्टिव जिनके लास्ट में आई ओ आर आ जाता है उनके साथ टू लगा देते हैं, एक ऐसे एडजेक्टिव जो प्रीफर और प्रीफरेबल से बनते हैं उनके साथ भी टू लगा देते हैं। तो यहाँ पर सीनियर के साथ क्या आ जाएगा, to. He is senior to me in service. तो सीनियर, जूनियर, पीरर, ये जितने वर्ड बनते हैं इनके साथ हम टू का यूज करते हैं। सिंपल सा पॉइंट। प्रीफर, प्रेफरेबल के साथ क्या लगाते हो, टू का यूज करते हो। आइए अगले वाले पे चलते हैं। He lives in Delhi, he lives in Delhi. Live के साथ क्या करते हो, इन का यूज करते हो, लिव इन। एक बात ध्यान देना, लिव इन का मतलब होता है किसी प्लेस में रहना, लिव इन का मतलब होता है किसी प्लेस में रहना। और लिव के साथ ऑन जब लगा होगा तो आगे फूड दे रहा होगा, किसी फूड पर जीवित रहना, है ना। तो मतलब कोई फूड खाना, उसके लिए लिव ऑन का यूज करोगे, ठीक है। आगे चलते हैं next, the cow lives, lives on grass. देखो जो बात मैंने अभी बताई थी कि लिव के बाद अगर फूड का नेम दिया है, देखो लिव के बाद अगर प्लेस दिया है, लिव के बाद अगर प्लेस दिया है तो क्या लगा दोगे, इन लगा दोगे। लिव के बाद अगर फूड दिया गया है, फूड दिया गया है तो क्या लगा दोगे, ऑन। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, the cow lives on grass, जो गाय है वो घास पर जिंदा रहती है। अगला है वी आर प्राउड, प्राउड के साथ ऑफ लगाते हैं, प्राइड के साथ इन लगाते हैं। दोनों पॉइंट नोट कर लो। प्राउड, प्राउड के साथ क्या लगाते हो, ऑफ, प्राइड के साथ क्या लगाते हो, in. Proud of, pride in, बस इतना याद कर लो, प्राउड के साथ ऑफ, प्राइड के साथ इन। तो यहाँ पर we are proud of our country, we are proud of our country, हमें अपने देश पर गर्व है। प्राउड के साथ क्या लगाओगे, ऑफ का यूज करोगे। तो सीधा सीधा याद रखना है कि प्राउड के साथ क्या लगाते हैं, ऑफ का यूज करते हैं। आइए नेक्स्ट वाले पे चलते हैं। कह रहा है the his parents are disgusted. Disgust का मतलब होता है घृणा करना, डिस्गस्ट का मतलब होता है घृणा करना। अब देखो जिस तरीके से आप यूज करते हो कौन, जिस तरीके से आप एंग्री यूज करते हो वैसे डिस्गस्टेड आता है। देखो एंग्री के साथ जानते हो आप, एंग्री के साथ लगाते हैं विथ और एट, विथ लगाते हैं और एट लगाते हैं। विथ आता है समबडी के लिए, एट आता है समथिंग के लिए, बस इतनी बात ध्यान रखनी है। एट विथ समबडी के लिए, एट समथिंग के लिए, है ना। तो अगर कोई व्यक्ति दे रहा होगा तो विथ लगाना, अगर थिंग दे रहा होगा तो एट लगाना, है ना। तो हिज पेरेंट्स आर डिस्गस्टेड, घृणा करते हैं किससे, कह रहा है हिम, विथ हिम, है ना, ये ध्यान रखिएगा विथ हिम। अगले चलते हैं नेक्स्ट, कह रहा है I am angry. Angry वाला अभी मैंने आपको बताया, एंग्री के साथ क्या करोगे बताओ जरा। I am angry with you, I am angry with you, मैं तुमसे क्रोधित हूँ। और क्या कह रहा है, तुम्हारे व्यवहार से, एंग्री के साथ एट। तो ये दोनों पॉइंट ध्यान रखना, एंग्री के साथ पर्सन होगा तो विथ, और पर्सन को छोड़ करके बाकी कुछ होगा तो एट आ जाएगा। आगे चलते हैं next, do not quarrel. Quarrel वाला याद कर लेना, रट्टा मार लेना, बार बार आता है। तो क्वारल के साथ क्या यूज करोगे जरा समझना। क्वारल के साथ दो लगाते हैं, एक लगाते हैं विथ, एक लगाते हैं ओवर, एक लगाते हैं विथ, एक लगाते हैं over. Quarrel with, quarrel over, quarrel with, quarrel over. Quarrel with मतलब होता है समबडी, है ना, और क्वारल ओवर होता है समथिंग। ये देखो समबडी समथिंग ना समझ पा रहे हो तो फिर मैं बता दूं, समबडी का मतलब व्यक्ति, समथिंग का मतलब कोई चीज़, व्यक्ति को छोड़ करके बाकी जो कुछ बचा है वो सब थिंग में रख दीजिए आप। तो कह रहा है देखो, कह रहा है do not quarrel neighbours, neighbours मतलब होता है पड़ोसी, अपने पड़ोसियों से झगड़ा मत करो। तो इसका मतलब समबडी होगा, समबडी होगा तो क्या आ जाएगा, विथ आ जाएगा। क्या आ जाएगा, विथ आ जाएगा। जैसे कहा जाए do not quarrel, do not quarrel, do not quarrel, petty points, do not quarrel, और आगे लिख दिया पेटी पॉइंट्स। पेटी पॉइंट्स का मतलब होता है जो तुच्छ बातें हैं, जो बेकार की बातें हैं, नेग्लिजिबल पॉइंट्स हैं, उनको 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 लेकर के झगड़ा ना करना, नहीं ना करो, इसका मतलब ओवर आ जाएगा। तो क्वारल वाला याद कर लो, बहुत इंपॉर्टेंट है, बार बार पूछा जाता है। Quarrel with quarrel over, quarrel with quarrel over, है ना। विथ किसके साथ लगाओगे, जब आप समबडी की बात करोगे। ओवर किसके साथ लगाओगे, जब आप समथिंग की बात करोगे। दोनों बातें ध्यान रखना। आगे चलते हैं अगले वाले पे, इंटर द रूम, और ये ऑलरेडी मैंने आ, आपको पीछे पढ़ा दिया, इंटर के साथ रूम है, ऑफिस है, तो इसके साथ इंटू नहीं लगेगा, एग्रीमेंट है तो इंटू लगेगा, ठीक है। नेक्स्ट चलते हैं, कह रहा I am very oblige, obliged वाला याद कर लो, ये भी इंपॉर्टेंट है। ऑब्लाइज्ड के साथ दो प्रपोजिशन लगाते हैं। देखो एक वर्ड होता है ऑब्लाइज्ड, एक वर्ड होता है इंडेप्टेड। इंडेप्टेड इसके साथ क्या लगाते हो, टू और फॉर। क्या लगाते हो, टू और फॉर। टू लगाते हो किसके लिए, समबडी के लिए, व्यक्ति के लिए, और फॉर लगाते हो समथिंग के लिए, है ना। तो कह रहा है I am oblige. देखो जो ऑब्लाइज्ड का मतलब होता है आभारी होना, इंडेप्टेड का मतलब होता है ऋणी होना, दोनों के मीनिंग हो जाते हैं सेम, दोनों के मीनिंग हो जाते हैं सेम। तो ये दोनों वर्ड ध्यान रखने हैं। ऑब्लाइज्ड के साथ क्या लगाओगे, ऑब्लाइज्ड के साथ पर्सन होगा तो टू आ जाएगा, oblige to you, oblige to you, ठीक है, ये ध्यान रखना, ऑब्लाइज टू यू। इसके बाद बात करते हैं अगले वाले पे, कह रहा I am not afraid. अब देखो दो तीन चार वर्ड फिर मैं बताता हूँ, ये आपको हो सकता है अभी तो आपको लग रहा हो कि नहीं सर इतने सारे कैसे याद होंगे, लेकिन यकीन मानो अगर आपने ढंग से थोड़ा कंसंट्रेट होकर के वीडियो को देख लिया और उसके बाद खुद से एक बार ट्राई करके देखोगे तो ऑटोमेटिक ये बनने लगेंगे, ठीक है। रीज़न इज़ दैट कि आपको रिलेट करके सब देखो चीज़ें वो याद रहती है जो आप रिलेट करके पढ़ते हो, है। तो जैसे मान लो ये है अफ्रेड, अफ्रेड मतलब मैंने कहा जितने भयभीत होने वाले वर्ड हैं, अफ्रेड है, स्केयर्ड है, स्केयर्ड है, है ना, फ्राइटेंड है, इनका मतलब क्या होता है, भयभीत होना। फ्राइटेंड है, इनका मतलब होता है भयभीत होना, और इन सभी के साथ एक ही प्रपोजिशन ऑफ लगाते हैं। तो I am not afraid of you, मैं तुमसे भयभीत नहीं हूँ। I am not afraid of you, मैं तुमसे भयभीत नहीं हूँ, सीधा सीधा याद रखना है। आइए आगे चलते हैं। कह रहा था हंटर एम्ड, और एम के साथ तो सीधा सीधा याद कर लो, एम के साथ क्या करते हैं, एट का यूज करते हैं, aim at the tie, aim at the lion, aim के साथ एट कुछ नहीं, किसी पर निशाना साधना उसके लिए क्या लगाओगे, एट। टारगेट बनाना उसके लिए एट, ठीक है, याद रहेगा। आइए अगले वाले पे, he warn me against the danger, वैसे वार्न के साथ याद कर लो, वार्न के साथ क्या लगाते हैं, अगेंस्ट लगाते हैं, वार्न के साथ क्या लगाते हैं, against. He warn me against the danger, he warn me against the danger. क्या कह रहा है, अब ये देखो ये बहुत गड़बड़ करते हैं बच्चे, मैं सीधे सीधे बता देता हूँ। देखो जैसे मान लीजिए तुम लिख रहे हो बस, है ना, बस, वो बस से कहेंगे तो क्या लिखोगे, बाई बस, लेकिन आ लगा दोगे आ बस, तो यहाँ पर ऑन आ जाएगा, फिर बाई नहीं आएगा। ये अगर आर्टिकल लगा दोगे तो फिर बाई नहीं लगता, फिर आ, आ ऑन आ जाता है, है ना। तो ये बात ध्यान देना है तुम्हें। अच्छा फुट वाले पे सीधा सीधा है कि फुट वाले पे ऑन फुट होता है, ऑन फुट होता है, बाई फुट नहीं होता है। पैदल के लिए क्या लिखते हो, on foot. He daily goes to the village on foot, है ना, वो हमेशा क्या करता है, विलेज जाता है, कैसे जाता है, पैदल जाता है। तो he goes to his village on foot, तो ये आ जाएगा ऑन फुट आ जाएगा, सही है, क्लियर हो गई बात। तो ये बात ध्यान देना, बाई बस सही है, ऑन अ बस सही है, सही है, ऑन फुट सही है, है, तो ये बात याद रहेगी। चलिए अगले वाले पे आते हैं। रामा वाज मैरिड, मैरिड के साथ सीधा सीधा बस एक याद कर लो कि मैरिड के साथ टू का यूज करते हैं, क्या करते हैं, मैरिड के साथ टू। लेकिन एक बात ध्यान देना, ऐसे लिख लेना, बी मैरिड, बी मैरिड, अगर ऐसे लिख रहे हो तो मैरिड के साथ क्या लगाओगे, टू। तो Rama was married to Sita, Rama was married to Sita, Rama was married to Sita, married के साथ टू, बाकी सब छोड़ देना, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट कह रहा है ही वॉज डेप्राइव्ड, डेप्राइव्ड का मतलब होता है वंचित होना, डेप्राइव्ड का मतलब होता है वंचित होना, डेप्राइव्ड ऑफ वंचित होना। क्या कह रहा है, he was deprived of his rights, वह अपने अधिकारों से वंचित था, वह अपने अधिकारों से वंचित था। तो डेप्राइव्ड के साथ क्या लगा दोगे, ऑफ, डेप्राइव्ड ऑफ, सीधा सीधा है, याद रखना। मैरिड वाला भी पढ़ करके आए थे, मैरिड वाले में क्या लगाना है, टू लगाना है, तो सीधा सीधा याद रहेगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं।
I am eligible, I eligible के साथ क्या लगाते हो बंधु? एलिजिबल के साथ लगाते हैं for. I am eligible for, eligible के साथ क्या लगाते हो? फॉर। एलिजिबल के साथ कुछ नहीं ध्यान रखना है, फॉर का याद रखना है। तो क्या पॉइंट क्या बन गया आपका? एलिजिबल। एलिजिबल के साथ क्या लगाते हैं? फॉर लगाते हैं। एलिजिबल फॉर दिस पोस्ट, है ना। नेक्स्ट आगे चलते हैं। कंट्रोल ओवर, कंट्रोल के साथ याद कर लो कौन सा ओवर, कंट्रोल के साथ कौन सा आता है? ओवर आता है। Control over his children, he has no control over his children, उसका अपने बच्चों पर कोई नियंत्रण नहीं है, कंट्रोल के साथ ओवर। आगे चल पड़ते हैं। नेक्स्ट कह रहा है he was shocked at the sight, shocked के साथ एट लगाते हैं। He was shocked at the sight, he was shocked at the sight, he was shocked at the sight. Shocked है, देखो दो तीन वर्ड बता देता हूँ मैं आपको। शॉक्ड है, शॉक्ड है, सरप्राइज्ड है, सरप्राइज्ड है, अमेज्ड है, अमेज्ड है, एस्टोनिश्ड है, इन सभी का मतलब होता है आश्चर्यचकित होना। अब तो याद कर लोगे कि जिनका मतलब आश्चर्यचकित होना उनके साथ प्रीपोजिशन एट का यूज करते हैं, जिनका मीनिंग आश्चर्यचकित होना होता है उनके साथ प्रीपोजिशन एट का यूज करते हैं। आइए आगे चलते हैं। ही वो he has not recovered, recover के साथ फ्रॉम लगाते हैं, सीधा सीधा है। रिकवर के साथ क्या करते हैं? फ्रॉम। रिकवर के साथ क्या लगाते हैं? From. He has not recovered from his illness, वह अपनी बीमारी से रिकवर नहीं हुआ है, ये कहना चाह रहा है। आगे चलते हैं। ही इज नॉट असेम्ड, यहाँ पर दो वर्ड ध्यान रखिएगा। असेम्ड के साथ ऑफ लगाते हैं, शर्मिंदा होना। असेम्ड आपका मतलब होता है शर्मिंदा होना। असेम्ड के साथ क्या लगाते हैं? ऑफ। असेम्ड ऑफ का मतलब होता है शर्मिंदा होना, ठीक है। तो सीधे सीधे याद रखना, असेम्ड के साथ क्या लगाते हैं? ऑफ। आगे चलते हैं। ही इज क्वाइट कॉन्फिडेंट, देखो दो तीन वर्ड फिर बताता हूँ मैं आपको। कहीं पर श्योर लिख दे, कहीं पर डाउटफुल लिख दे, डाउटफुल लिख दे, या कहीं पर कॉन्फिडेंट लिख दे। क्या लिख दे? कॉन्फिडेंट। ये पॉइंट ऐसे हैं कि आपको याद बड़े आसानी से हो जाएंगे। इन सभी का मतलब होता है क्या? इन सभी का मतलब होता है सुनिश्चित होना, असुनिश्चित होना। इनके साथ क्या लगाते हो? ऑफ लगाते हो। तो कॉन्फिडेंट के साथ क्या लगा दोगे? ऑफ। कह रहा है he is quite confident of his success, वह अपनी सक्सेस को लेकर के बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंट है। आइए, ही ही डील्स फेयरली कस्टमर्स, ये तो देखते ही आप बता दोगे कि सर आगे कस्टमर्स लिखा है, इसका मतलब पर्सन है, क्या लगा ले? विथ लगा ले। डील के साथ दो पड़े थे, डील इन थिंग होता है और डील विथ समबडी होता है। तो deal in thing, deal with somebody, ठीक है, दोनों याद रखिएगा। आगे चलते हैं। ही इज इग्नोरेंट, इग्नोरेंट का मतलब होता है अज्ञानी होना। इग्नोरेंट के साथ क्या लगाते हैं? ऑफ। इग्नोरेंट का के साथ क्या लगाते हैं? ऑफ। ये भी इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है। इग्नोरेंट के साथ क्या लगाते हो? ऑफ। आगे चलते हैं। ये की वाला तो आप छोड़ ही नहीं सकते हो, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि ये अलग अलग एग्जाम में बहुत भर भर के पूछता है। अगर की के बाद, अगर की के बाद कभी आपको सक्सेस दिखाई दे, क्या दिखाई दे? सक्सेस, तो आप क्या लगा दोगे? To. Key to success, key to success, सीधा सीधा याद रखो, अगर की के बाद सक्सेस लिखा है तो फिर टू के साथ जाएंगे। तो यहाँ पर सही आंसर हो जाएगा की टू सक्सेस, ना कि की ऑफ। इसमें बहुत सारे बच्चे गड़बड़ करते हैं, की ऑफ लगा देते हैं, तो इसका सही आंसर होगा की टू सक्सेस। क्या हो जाएगा? की टू सक्सेस। क्लियर।
आइए आगे चलते हैं, तो ये हो जाएगा hard work is the key to success, key to success, clear, याद रहेगा। आइए आगे चलते हैं, कह रहा है डू नॉट इंडल्ज, इंडल्ज मतलब होता है किसी चीज़ में शामिल होना। कह रहा है स्ट्रॉन्ग लैंग्वेज ये है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा इन, इंडल्ज के साथ इन, इंगेज के साथ इन, एब्जॉर्ब के साथ इन, अबाइड के साथ बाई लगाते हैं, अबाइड बाई पालन करना, मानना, ओबे करना। जैसे एक आता है आपका अबाइड, ये याद कर लो, अबाइड के साथ बाई, एक याद कर लो कंप्लाई के साथ विथ, कंप्लाई के साथ विथ, दोनों याद कर लो। इन दोनों के साथ हम प्रपोजिशन कौन सा लगाते हैं, विथ। तो एक आ गया अबाइड बाय, एक आ गया आपका कंप्लाई विथ, दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट कह रहा है he died heart attack, heart attack कोई डिजीज़ नहीं है, ये बहुत बच्चे गड़बड़ करते हैं कि हार्ट अटैक के साथ ऑफ लगा देते हैं, यहाँ पर आएगा फ्रॉम, ये बात ध्यान देना। अभी मैंने बताया था रीजन वाले पे आपको फ्रॉम लगाना है, हार्ट अटैक डिजीज़ नहीं है, ये रीजन है, तो इसके साथ फ्रॉम। आगे चलते हैं, नेक्स्ट कह रहा है Mrs Indira Gandhi died the country, Mrs Indira Gandhi जो है वो अपने देश के लिए मर गई। फॉर अभी बताया था कोई व्यक्ति देश के लिए मर जा रहा है या किसी के लिए मर जा रहा है, वहाँ पर फॉर का यूज करोगे। आगे चलता है चार्ज, चार्ज के साथ मैंने बताया था क्या लगाते हैं ऑफ। मैंने कहा था दोषी होना, दोषी ना होना, दोनों वर्ड ध्यान रखिएगा, दोषी होना, दोषी ना होना। जानबूझ करके मैंने क्वेश्चन रिपीट किए हैं उस तरीके के ताकि आपकी प्रैक्टिस हो जाए इसी सेशन में ही, ठीक है, कुछ चीज़ें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर हो जाए। चार्ज के साथ ऑफ, मैंने कहा था जितने वर्ड जिनका मतलब दोषी होना, दोषी ना होना, उन सभी के साथ ऑफ लगाते हैं। चार्ज है, एक्यूज्ड है, कन्विक्ट है, है ना, याद आ रहा होगा, एक्विट है, मुक्त करना, दोष मुक्त करना है, वो भी याद रखिएगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं, we shall abide by law, abide के साथ देखो फिर से डाल दिया है ताकि तुम्हारा क्लियर हो जाए, अबाइड बाय लॉ, है ना। आगे चलते हैं, कह रहा है इंडेप्टेड, इंडेप्टेड भी अभी आपको पढ़ाया था, जब ऑब्लाइज्ड पढ़ाया तब इंडेप्टेड भी पढ़ाया। इंडेप्टेड के साथ यहाँ पर पर्सन है तो टू, थिंग है तो फॉर, ये तो पढ़े तो टू और फॉर लगता है। इंडेप्टेड का मतलब ऋणी, ऑब्लाइज्ड का मतलब आबादी, दोनों के साथ क्या करते हैं, सेम यूज करते हैं, टू और फॉर, टू समबडी के लिए, फॉर समथिंग के लिए। सीधे सीधे पॉइंट है, इसलिए मैं थोड़ा सा पेस में बता रहा हूँ ताकि आपका कम समय में समय भी बच जाए और आपको चीज़ें भी क्लियर हो जाए। आइए आगे चलते हैं, नेक्स्ट अगले वाले पे आते हैं। अगला क्या कह रहा है, आई, I agree, कोई छूट गया क्या, ये कह रहा है हो गया, चलो हाँ, I agree you the proposal, ये तो बेहद आसान हो गया आपके लिए चूँकि आप पढ़ चुके हो। विथ आ जाएगा और यहाँ पर क्या आ जाएगा, टू आ जाएगा। एग्री के साथ विथ लगाते हो, टू लगाते हो, विथ पर्सन के लिए, टू समथिंग के लिए, ठीक है, क्लियर। चलिए आगे, अब यहाँ से क्वेश्चन, ये तो थे प्रपोजिशन के क्वेश्चन, अब हम बात करते हैं आर्टिकल वाले क्वेश्चंस की। आर्टिकल के क्वेश्चन आपको अक्सर देखने को मिल जाते हैं, प्रपोजिशन के क्वेश्चन तो भर भर के आते हैं, इसलिए मैंने बहुत काफ़ी सारे क्वेश्चंस करा दिए ताकि आपको आसानी रहे। आइए आर्टिकल वाले पे आते हैं। आर्टिकल वाले में तो पहले तो ये समझ लो कि अगर जो ए या एन लगाते हो, बस एक ही पॉइंट में का, काफ़ी क्वेश्चन क्लियर हो गए आपके, क्या कि आप जो ए ई आई ओ यू वाला कॉन्सेप्ट लगाते हो, ए ई आई ओ यू, इसके साथ क्या करते हैं, एन लगाते हैं, ये बात गलत हो गई। ये वाला कॉन्सेप्ट ही नहीं लगाना है, आपको निकालना है वॉवेल साउंड।
आपको क्या निकालना है? वॉवेल साउंड। आपको क्या निकालना है? कंसोनेंट साउंड, कंसोनेंट साउंड, है ना। आपको साउंड निकाल करके देखना है उसकी साउंड कैसे निकल रही है। वॉवेल साउंड निकल रही है, कंसोनेंट साउंड निकल रही है। अगर वॉवेल साउंड निकल रही है तो एन के साथ जाओ, अगर कंसोनेंट साउंड निकल रही है तो आ के साथ जाओ। आइए आगे चलते हैं। देखो तो ये जो साउंड जब निकालोगे तो हिंदी के वॉवेल और कंसोनेंट मिलेंगे, है ना। तो अगर आ से लेकर के औ तक ज़रूरत पड़े तो क्या लगाओगे, यहाँ पर आ आ जाएगा। कंसोनेंट अगर का से लेकर के ज्ञा तक की ज़रूरत पड़े तो फिर आ आ जाएगा। और ध्यान रखने ए या एन हमेशा किसके साथ लगते हैं, सिंगुलर नाउन के साथ। एक पॉइंट ये याद रखना है, सिंगुलर नाउन, और किसके, काउंटेबल नाउन के साथ, है ना। तो दो बातें ध्यान देना कि ए या एन अनकाउंटेबल के साथ नहीं लगेगा, ए या एन प्लूरल के साथ नहीं लगेगा। तो यहाँ पर कह रहा है examples, give example in support of it, इसके सपोर्ट में मुझे एक एग्जाम्पल दो। तो यहाँ पर सही आंसर क्या हो जाएगा, एन आ जाएगा। एग्जाम्पल जब साउंड इसका किसका है, वॉवेल से। आइए आगे चलते हैं ना, क्या कह रहा है, he is heir to the throne. अब ये जो वर्ड है ना, इसका प्रोनाउंसिएशन नहीं सही निकाल पाते हैं हम, इसको बोलते हैं हेयर तो गलत हो जाता है। इसका एक्चुअल साउंड होता है एयर। अब ये देखो साउंड किसकी आई, साउंड ए की आ गई, ए की आ गई तो यहाँ पर क्या आ गया, एन। जैसे मैं डिफरेंस एक बता देता हूँ, आपका क्लियर हो जाएगा। जैसे ये लिखा है एफ ओ और जैसे ये लिखा है फॉरेस्ट ऑफिसर, ये लिखा है। अब दोनों चीज़ें सेम है, ध्यान से समझो, दोनों चीज़ें सेम है, लेकिन दोनों के साथ आर्टिकल फिर भी अलग-अलग है। क्यों? यहाँ पर सही आर्टिकल होगा एन, यहाँ पर सही आर्टिकल होगा आ। ऐसा क्यों पता है? क्योंकि एफ जब लिखोगे, एफ लिखोगे तो क्या आएगा, ए आएगा, ए आएगा तो एन आ गया। फॉरेस्ट लिखोगे तो फा आ गया, फा आ गया तो आ आ गया। इसलिए कह रहे हैं ये वॉवेल साउंड और कंसोनेंट साउंड बिल्कुल आसान तरीके से आप याद रखें, ठीक है। आइए अगले वाले पे चलते हैं। कह रहा है हिटलर, ये वाला क्वेश्चन बहुत बनता है, इस वाले क्वेश्चन को याद कर लो। जब किसी व्यक्ति की तुलना किसी के बराबर की जाए, किसी को किसी के इक्विवेलेंट बताया जाए, तो वहाँ पर आर्टिकल का यूज करते हैं। और हिटलर में साउंड किसका है, ये कंसोनेंट का है, तो ही इज आ हिटलर ये करेंगे। और इसमें दो क्वेश्चन तो बिल्कुल गांठ मान लो, बहुत ज़्यादा एग्जाम में पूछे जाते हैं। कौन सा, एक पूछता है Kashmir, Kashmir is the Switzerland, Kashmir is Switzerland of India, Switzerland of India, Switzerland of India. इसको तो गार्ड मान लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पूछते पूछते हैं। तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, the Kashmir is the Switzerland of India. और एक, एक क्वेश्चन तो ये हो गया, एक क्वेश्चन ये कालिदास वाला पूछता है, कौन सा, Kalidas, Kalidas, Kalidas is, is Shakespeare of India, Shakespeare of India, Shakespeare of India, ठीक है।
शेक्सपियर ऑफ इंडिया। अब मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा, सर दा क्यों लगा रहे हैं? तो मैंने कहा था जिस किसी नाउन को हम डिस्क्राइब कर दें उसके बारे में आगे कोई फ्रेज या क्लॉज लिख दे तो वो डेफिनेट हो जाता है। तो देखो यहाँ पर क्या है, स्विट्जरलैंड के बारे में, स्विट्जरलैंड, अच्छा पूरा लिखना चाहिए था, मैंने यहाँ नहीं लिखा है, चलो समझ लेना स्विट्जरलैंड है ये। और इसके बाद आगे ऑफ इंडिया लिख रहा हूँ इसलिए दा लग रहा है, यहाँ पर ऑफ इंडिया लिख रहा हूँ शेक्सपियर के लिए इसलिए दा लग रहा है। ये दो क्वेश्चन तो याद ही कर लो, का कौन से, काल, Kalidas is the Shakespeare of India और Kashmir is the Switzerland of India. दो क्वेश्चन तो आपको हर हालत में याद करके ही जाने हैं, ये बहुत पूछता है। यहाँ पर सही आंसर हो गया आ। आइए आगे बढ़ते हैं। आई वेंट टू हिल्स। अब देखो ये बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, इसको ज़रा ध्यान से समझना क्या है कि I went to hills, hills plural noun है तो आर्टिकल आ आएगा नहीं, दा आएगा, दा के साथ गए। For holiday, holiday countable noun है, सिंगुलर है तो इसके साथ आएगा, तो ये दोनों भी हट गए आपके बी और सी, इसलिए सही आंसर कौन सा हो गया, फर्स्ट। बाकी आगे बनाने की जरूरत ही नहीं पड़ी। नेक्स्ट आगे चलते हैं। कह रहा thing of beauty, a thing of beauty is joy for ever, a thing of beauty, यहाँ पर सही आंसर ये, ये आपकी एक प्रॉवर्ब है, a thing of beauty is a joy for ever. आगे चलते हैं। I need egg for the recipe, मुझे एग की ज़रूरत है। एग में साउंड किसका है, कंसोनेंट का, क्या आ जाएगा, एन आ जाएगा। आइए आगे चलते हैं। कह रहे it was honour, honour, honour में साउंड किसका है बताइए, ऑनर में साउंड है आ का, आ का साउंड है, तो किसके साथ जाएंगे, एन के साथ। आइए आगे चलते हैं। कह रहा है I really enjoyed DVD you gave me for my birthday, ठीक है। कह रहा है कौन सी डीवीडी, कह रहा है जो डीवीडी तुमने मे-, मेरे बर्थडे पर मुझे दी। अब डीवीडी के बारे में ये बता दिया इसने आगे, कौन सी, ये कह रहा है you give on my birthday, सही आंसर हो जाएगा दा। जब किसी नाउन के बारे में पूरी बात बता दी जाए, कौन सा नाउन, कैसा नाउन, किस तरीके का नाउन है ना, तो फिर उसके साथ दा के साथ जाया करो। आगे चलते हैं। कह रहा है ही अप्लाइड फॉर, अब ये देखो इसमें बच्चे बहुत गड़बड़ करते हैं, ये छोटे-छोटे पॉइंट है, इनमें बहुत गड़बड़ होती है। ईयर लॉन्ग जो लिखा है, ये जो लिखा है ईयर लॉन्ग, इसको पहली बात तो ईयर नहीं पढ़ते हो, ये ध्यान देना, इसको पढ़ते हैं वाई डैश ई आर, इसको पढ़ते हैं ईयर, साउंड आता है या का, या का साउंड आता है तो आ, इसलिए सही आंसर होगा आर्टिकल आ, ठीक है। इसमें बहुत गड़बड़ होती है। चलिए, तो ये सारे क्वेश्चंस थे, होपफुली आपको बहुत हेल्प कर रहे होंगे, ठीक है। और इसी तरीके से वोकैब वाले सेशन में अब हम लोग सेलेक्टेड वोकैब, मतलब जो इंपॉर्टेंट वोकैब है वो हम कर रहे होंगे। तो फिलहाल मिलते हैं बंधु नेक्स्ट सेशन में, और पी क्यू आर एस का एक सेशन लेंगे जिसमें हम लोग केवल और केवल बनाना सीखेंगे, क्वेश्चन को कैसे बनाना है, हमें कैसे जुगाड़ करना है, कैसे छोटी-छोटी चीज़ें निकालनी है जिससे हमारा काम बन जाए। चलिए बंधु मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए आप सभी को जय हिंद, थैंक यू क्लास।